Video start करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए and don't forget to press the bell icon, जिससे कि मेरी वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। Baking soda, baking powder, orange peel, काजू एंड बादाम, ऑरेंज जूस, एग, नमक, वेनिला एसेंस, चीनी, cocoa powder, cherry, tutti frutti, maida and some raisins, किशमिश। सबसे पहले मैंने एक पतीला चढ़ा दिया है, उसमें मैं अब ऑरेंज जूस पहले ऐड कर दूंगी। ऑरेंज जूस ऐड कर दिया है मैंने। अब मैं इसमें अपने कटे हुए काजू और बादाम ऐड कर दूंगी। ऑरेंज पील ऐड कर देंगे, किशमिश वो भी हम ऐड कर देंगे इसमें। ये चेरी और टूटी फ्रूटी दोनों हैं, काट के मैंने इसमें डाल मिक्स कर दिया, तो वो भी हम इसमें ऐड कर देंगे। थ्री बाय फोर चीनी लेंगे और उसको ऐड कर देंगे। साथ ही साथ हम इसमें थ्री टेबलस्पून ऑयल डाल देंगे। अब हम इसको पाँच मिनट तक पकाएंगे। हमें इसको मीडियम फ्लेम में रख के पाँच मिनट तक पकाना है, जिससे कि जो भी हमारे dry fruits, fruit and nuts जो भी हमने इसमें मिलाए हैं वो थोड़े सॉफ्ट हो जाएं और इसमें अच्छे से भीग जाएं। इसे आपको पाँच मिनट पकाना है और आप चाहें तो इसमें कोई भी अपने मन पसंदीदा fruit एंड नट्स मिला सकते हैं।
पाँच मिनट हो चुके हैं। अब इसकी मैं गैस ऑफ कर दूंगी और इसको हम twenty to twenty five minutes रख देंगे ठंडा होने के लिए। तो ये हमारा अब ठंडा हो चुका है। तो अब सबसे पहले हम क्या करेंगे, अपने जो जिसमें भी आपको ये केक बनाना है उसे हम गर्म रख होने रख देंगे। तो, तो मैं जो है केक इस कढ़ाई में बनाने जा रही हूँ, आप चाहें तो किसी में बना सकते हैं। तो सबसे पहले हम इसमें नमक डाल देंगे और इसको मैं अच्छे से स्प्रेड कर दूंगी। ये नमक जो है मेरा पहले से यूज हो चुका है, इसलिए इसका कलर चेंज हो चुका है। तो अब आप चाहे कोई कटोरी चाहे कोई ऐसी स्टैंड यूज कर सकते हैं। तो मैं इसको इसमें रख दूंगी। आपको कढ़ाई के कुछ ऊपर चाहिए, जिससे कि आप कुछ बेस आपको सेट करना है, जिससे कि आपका केक जो है वो सड़े ना। तो आप चाहे कटोरी चाहे ऐसा स्टैंड कोई भी एक रख सकते हैं। इसे अब हम ढक देंगे। वो हमारा प्री हीट हो रहा है तब तक हम यहाँ पे बैटर बना लेते हैं केक का। अब हम क्या करेंगे, एक कप मैदा ले रहे हैं, इसको हम इसमें ऐड कर देते हैं। इसमें हम कोको पाउडर ऐड कर देंगे। इसमें हम three tablespoon cocoa powder add कर देंगे। एक चम्मच बेकिंग पाउडर, उसका आधा हम बेकिंग सोडा ले लेंगे, मतलब आधा चम्मच हमने बेकिंग सोडा ले लिया। एक पिंच ऑफ सॉल्ट लेंगे और पहले इन सब ड्राई इंग्रेडिएंट्स को हम मिला लेंगे। हमने अपने सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स को मिला लिया है। अब हम क्या करेंगे, एक चम्मच वेनिला एसेंस मिला देंगे। वेनिला एसेंस हम इसमें ऐड कर देंगे। और ये जो हमने fruit और नट्स का ये जो भी हमने बैटर बनाया था वो अब हम इसमें ऐड कर देंगे।
हम इसी स्पैचुला के थ्रू इसको मिला लेंगे, क्योंकि अगर आप विस्कर यूज करेंगे तो फ्रूट्स एंड नट्स उस विस्कर में लग जाएंगे, तो चिपक जाएंगे। एक अंडा, दो अंडे हमें इसे ऐड करने हैं। हम एक एक करके अंडा इसमें ऐड करते जाएंगे। पहले मैंने एक अंडा मिलाया है, इसको अब हम अच्छे से पहले मिक्स कर लेते हैं। एक अंडा हम मिला चुके हैं, अब हम दूसरा अंडा भी इसमें मिक्स कर लेते हैं। तो उसको भी हम अच्छे से अब मिक्स कर लेंगे। तो आप ये देख सकते हैं हमारा केक का बैटर बिल्कुल अच्छे से परफेक्टली रेडी हो गया है। fruit एंड nut इसमें अच्छे से मिल चुके हैं, अंडा अंडा सब अच्छे से मिल चुका है। अब इसको हम एक जगह साइड कर देंगे। हम अपना केक टिन का केक टिन ले लेंगे। अब हम इसमें ऑयल या बटर से इसको ग्रीस कर दीजिए, इसको अच्छे से साइड्स में भी लगा लीजिए। तो मैंने ग्रीस कर लिया इसको। अब मैं इसमें मैदा मैदा डाल दूंगी और इसे अच्छे से हर जगह स्प्रेड कर दूंगी। तो मैंने इसको अच्छे से ग्रीस कर लिया है। अब मैं अपने ये बैटर को इसमें ऐड कर दूंगी।
तो बैटर मैंने डाल दिया, अब हम इसे टैप कर लेंगे एक बार। अब इसके ऊपर आप जो भी डालना चाहें वो डाल सकते हैं। तो इसको अब हम जो कढ़ाई है उसमें ऐड कर देंगे। हमारी कढ़ाई अच्छे से गर्म हो चुकी है। अब हम इसके केक टिन को मैंने रख दिया है और अब हम इसको मीडियम आंच में इसको चालीस मिनट बाद देखेंगे। अब हम इसको ढक देंगे। तो आप ये देख सकते हैं हमारा केक बनकर रेडी हो चुका है। ये देखिए कितना सॉफ्ट है, कितना हमारा केक fruit and nut से भरा हुआ चॉकलेटी केक है, सॉफ्ट। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, press the bell icon and do share with your friends and family. Thank you for watching.